मित्रों इस बेडियो में मैं आपसे बात करने बाला हूँ कि छे मार्च, साथ मार्च, एबम आठ मार्च का दिन में सरासी बालों के लिए कैसा बीतेगा आने बाले तीन दिनों में में सरासी बालों के जीबन में क्या-क्या पडिवर्तन, क्या-क्या बदलाब होगा मित्रों इस बेडियो के अंत में आपके आने बाले तीन दिनों का अनोखा तोटका भाग्यसाली रंग एबम भाग्यसाली आंक है तो आप उसे भी देखें मित्रों आने वाले तीन दिनों में आपको अपने मानसिक स्वास्त के उपर में बहुत ज्यादा ध्यान देना होगा क्योंकि मानसिक स्वास्त अध्यात्मिक जीवन के लिए बहुत ज्यादा महत्वपुर्ण एबम आबस्यक है मित्रों आपको पता होगा कि हमारा जो मस्तिस्क होता है वो जीबन का मुख्य द्वार होता है क्योंकि हमारे मस्तिस्क हमारे दिमाग के माध्यम से ही हमारे अंदर अच्छा एबंबुरा कुछ भी प्रवेश करता है तो अपने मानसिक स्वास्त के उपर में आपको बहुत जयादा ध्यान देना चाहिए मित्रों आने बाले समय में ऐसी संभाबना है कि आपका कोई परोसी या कोई ऐसा बिक्ती जिसे आप जानते हो जो आपके जान पहचान का हो ऐसा कोई बिक्ती आप से उधार में पैसा मांगने आएगा लेकिन उधार देने से पहले उस बिक्ती के बारे में आपको साड़ी बातें पता करनी चाहिए जिस ब्यक्ति को आप पैसे दे रहे हो, क्या वह ब्यक्ति विस्वास पात्र है अगर आप ये साड़ी बातें जाच परताल करते हैं, तो जाच परताल के बाद ही आप पैसों का आदान परदान करें क्योंकि आपके आने वाले समय के लिए यह बहुत ही जयादा जरूरी एबम आबस्यक है मित्रों आने वाले तीन दिनों में आपको अपने होसियारी और प्रभाब का उपयोग अपने घर पड़िबार के संबेदन सील मुद्दों को हल करने के लिए करना चाहिए क्योंकि आगर आप अपने घर के संबेदन सील मुद्दों का हल नहीं करते हैं तो आने वाले समय में आपके घर का माहौल आपके घर का वाताबरन खराब हो जाएगा तो इसके बाद बात करते हैं कि आने बाले समय में आपके लिए अनोखा तोटका भाग्यसाली रंग एबं भाग्यसाली अंक क्या है मित्रों आने बाले तीन दिनों में अपने समय को बिहतर एबम सांदार बनाने के लिए आपको अपने घर में तील के तेल का दीपक जलाना चाहिए यदि आप ऐसा करते हैं इस टोटके को यदि आप आज माते हैं तो आपका आने बाला समय बहुत ज्यादा बिहतर एबम सांदार होगा मित्रो आने बाले समय में आपके लिए भाग्यसाली रंग है सिल्बर और सफेद आपके लिए भाग्यसाली अंक है दो यनिकी टू तो मित्रों यही था आपके आने बाले तीन दिनों का रासी फल तो आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें इस वीडियो के नीचे अपने इस्ट देबता का नाम कमेंट कर दें एबम इस वीडियो को आप हर जगह से यर कर दें ताकि बांकी लोग भी इस वीडियो को देखें एबम अपने आने वाले समय को बिहतर और सांदार बना सकें धन्यवाद